नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। दोस्तों, जब तक आपके घर पे google adsense pin नहीं आएगा तब तक आप google adsense से पेमेंट नहीं ले सकते, यानी कि यूट्यूब की पेमेंट आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएगी। और दोस्तों, जब आपके घर पे यह आ जाता है तो इसमें एक कोड होता है, उस कोड को हमें वेरिफिकेशन के लिए डालना पड़ता है। बट उससे पहले एक बात ज़रूर से बोलना चाहूँगा, वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। सबसे पहले कि हमारे घर पे ये कैसे आया, जब आपके google adsense में आइडेंटिटी वेरिफिकेशन आप कर लोगे तब ऑटोमेटिक ये अप्लाई हो जाता है, आपके घर पे google adsense pin आ जाएगा। तो इसको यहाँ से ऐसे फाड़ना, यहाँ से ऐसे फाड़ना है। फाड़ने के बाद में यहाँ पे एक कोड आपको देखने को मिलेगा। बट उससे पहले आपको बता दूं कि यहाँ पे ज़रा आप देखिए वेरिफिकेशन चेक में, तो यहाँ पे आइडेंटिटी वेरिफिकेशन मेरा कंप्लीट हो चुका है। जब तक आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं होगा तो आपके घर पे google adsense pin नहीं आएगा। तो अब हम इसको वेरीफाई करने वाले हैं। दोस्तों देखो, दो तरीके हैं वेरीफाई करने का, एक तो यहाँ पे एक्शन बटन पर क्लिक करके और दूसरा तरीका एड्रेस वेरीफाई। तो हम यहाँ पे कोड डाल देते हैं। अब दोस्तों जो इसमें कोड था वो कोड मैंने यहाँ पे डाल दिया, सबमिट पर क्लिक कर दिया। मैंने क्लिक करते ही आप यहाँ पे देखोगे दोनों ही आइडेंटिटी वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो चुका है और एड्रेस, एड्रेस वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, एडसेंस में जाना है और यहाँ पे पेमेंट इन्फो में चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद अगर आपका बैंक ऐड का ऑप्शंस आ रहा है तो ठीक है, अगर यहाँ पे बैंक का ऑप्शंस नहीं आ रहा है तो आपको कुछ दिन वेट करना है। तो एड्रेस वेरिफिकेशन और यहाँ पे आइडेंटिटी वेरिफिकेशन दोनों हो चुका है। यहाँ पर जो ऊपर एरर है, अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा ये ऊपर से चला जाएगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक कीजिए और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।